बड़ों को फरनाम बच्चों को फ्यार आप सबको नमस्कार जैहिन सातियों में आरके नाएक आप सभी का हारदिक स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ उमीद करता हूँ सातियों आप सब बिलकुल ठीक होंगे आप सब की तहरी बहुत अच्छी चल रही होगी आज सा लिबस में भारतिये राजव्योस्ता यानि इंडियन पॉलिटी है तो सातियों आपका यह जो एक्जाम है उसमें हमारी इस वीडियो सरंकला को देखने के बाद और जो हम पीडियो देंगे आपको रिवीजन करने के लिए अगर आपने रिवीजन समय समय पे करते रहे तो आप जब भी किसी भी एक्जाम को देने के लिए जाएंगे तो वहां पर भारतिये सविदान से समदित आपका कोई भी क्यूशन गलत नहीं होगा और साथ ही दोस्तों आपको क्या करना है जो करन्ट अफेर की महत्वपन गरता है होती है जो भी सविदान में संसोदन बगेर हैं जो भारतिये राजव्योस्ता की इसका यह है आपका पहला वीडियो इस वीडियो के बाद में साथियों लगातार आप तक जब तक बारतिये सविदान इंडियन पॉलिटी कंप्लीट नहीं होती है तब तक यह सरंकला आप तक के इसी परकार कंटिन्यू वीडियो आते रहेंगे और पीडियेफ है वो भी आपको समय समय पर मिलती रहेगी अब साथियों बारतिय राजव्योस्ता को हम कौन कौन सी पुस्तक से कवर कर रहे हैं या फिर इस वीडियो सरंकला को बनाने के लिए जो पीपीटी में ने बनाई है कौन कौन सी पुस्तकें पढ़ करके बनाई है तो उसके लिए साथियों सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हो जो मेरे पीछे यहां पर अक्साइसे से लेके बारह तक और बाकी कौन कौन सी पुस्तक कर सथा उन सबके बारे में अगर आपको जानकारी भी चाहिए और लेनी है तो आप सबसे पहले कौमेंट कर सकते हो किसी भी पुष्टक का अगर पीडिएप चाहिए तो और बाकी सातियों इसकी पीडिएप तो आपको मिलेगी ही मिलेगी जो मैं आपको यहां पर पड़ा रहा हूं यह मिलेगी साथ ही दोस्तों इस वीडियो सरंकला में हम कौन-कौन करने वाले हैं तो सबसे पहले साथ हूं आपको क्या करना है हमारे इसी चैनल की पले लिस्ट में जब जाकर देखेंगे बुक रीव्यू 2022 के नाम से बना रखिए उसमें अगर आप देखेंगे तो हमने एक पॉलिटी का वीडियो अलग से बना करके डाल दिया है वहां पर वह वीडियो है उसके मादम से आपको यह पता चल जाएगा कि हमें बारतिय सविदान या इंडियन पॉलिटी को कवर करने के लिए कौन-कौन सी पुस्तक पढ़नी चाहिए तो वह साथियों आप वहां पर देख लीजिए और उस वीडियो को देखने के बाद साथियों आपको जिव्यवस्ता यानि इंडियन पॉलिटी सबसे पहले साथियों आपको पता होना चाहिए कि भारत का जो सविदान है इस सविदान को पढ़ने के लिए या फिर हम पॉलिटी को जब पढ़ रहे हैं तो जो एक्जाम की तैयरी कर रहे हैं उनके लिए तो फाइदे मन साबित चाहिए कि नाते में आप सबसे request करता हूँ कि आपको यह सरंकला एक जागरुक नागरिक होने के नाते देखनी चाहिए क्योंकि सात्यों इसमें हम कुछ ऐसी भी मेहत्पुन जान कर आपको देने वाले हैं जो कि सात्यों आप किसी भी एक्जाम की तैरी नहीं कर रहे हैं फ साथ ही दोस्तों हम यहां पर complete जो इंडियन पॉलिटी है वो इस सरंखला में आपको कवर करवाने वाले हैं तो सबसे पहले साथ हूं constitution of India तो यहां पर साथ हूं आप देखेंगे कि सविदान किसी भी देश की जो सेर्वोच मौल की वीडियों का संग्रे होता है यानि कोई भी देश का अगर सविदान है तो उस देश समन्दित जो सेर्वोच मौल की वीडियों है कानून जो बनाए गए हैं उन सबी का संग्रे किस में मिलेगा आपको वो सविदान में मिलेगा तो ये है सातियों सविदान से समझ दित उसके बाद में है सातियों सविदान जहां भी लिखा गया है वो एक मातर पुस्तक नहीं है क्यों नहीं है सातियों क्योंकि उसके अंदर जो भी निती नियम बनाए गए हैं जो कानून बनाए गए हैं सक्तियों का और उतर दायतों का एक मातर सरोत है क्या है वो है साथियों सविदान इसलिए उसको हम मातर पुस्तक नहीं मानेंगे क्योंकि उस सविदान में वर्णित एक एक टोपिक का मैतोह हमारे जीवन में होता है और देनिक जोबी कारिय करम हमारे चलते हैं जो भी प्रोग्राम सरकार हमारे लेकर आती है तो उसमें हमारे सविधान का सबसे मैतवपून योगदान रहता है तो यहां पर सात्यों इस समझीत कुछ और मैतवपून जानकर आगे लेते हैं कि सविधान में और आपको क्या-क्या मिलने वाला है सबसे पहले साथियों सविदान में आपको विदाइका कारिपालिका और न्याइपालिका के माद्यम से अधिकारों की जो सक्तियां है उनका विवाजन करता है कौन सवीदान सबसे पहले साथियों क्या होता है जैसे विदाई का है या फे कारिपालिका है नयाई पालिका है इनके मद्दे जो भी अधिकार होते हैं और इनके जो सक्तियां होती है उनका विबाजन किया जाता है किस में सवीदान में और इनके विबाजन का वर्ण हमें कहां पर मिलता है साथियों वो सवीदान में मिलता है अब सातियों क्या है जेसे मानलो हम अपने उपर लेते हैं घर पर आप देख सकते हूं अगर घर में ममी पापा ममी अपने इसाब से चले पापा अपने इसाब से चले बच्चे अपने इसाब से चले तो क्या है उस घर में हमेशा फूट पर जाती है तो उसी परकार सातियों यह जैसे माननों विदायका अपना कारिय अपने इसाब से करें कारिय पालिका अपने तरिके शे करे हम सविदाण को नहीं मानते अगर इस तो इस तरह की इस्तिथी बन सक्तियां है उनका भी इसप्रस्ट विबाजन होता है कि तुम को क्या क्या सक्तियां दी गई है और उनके जो अधिकार है उनका भी अलग इसप्रस्ट विबाजन होता है तो यह विबाजन साथियों सविदान में देखने को मिलेगा आपको और उसके बाद में साथियों ताकि कि उनमें किसी भी परकार का तक्राव उत्पन नहीं हो अब साथियों क्या होगा अगर सक्तियों का विभाजन नहीं होगा अधिकार जिसको भी मिले हुए हैं उनको अगर कंफरम नहीं होगा कि जैसे मालो साथियों एक एक्जामपल देता हूं मैं आपको आप घर से जब भी निकलते हो तो ट्रेन आती है या फिर फ्लाइट में जाते हो अगर इनका सही तरिके से कहीं भी अगर management नहीं हो रहा होगा तो क्या है कोई किसी भी समय आएगा जायेगा इसे क्या है एवे उस्ता होगी आपको मानलो कहीं हर यातरा करने के लिए जाना है तो अब अगर साथियों ट्रेन समय पे नहीं आती है तब आपको कैसा लगता है तो उसी हार्थ यो जो सवीधान सही तरिके से कारिय नहीं करेगा तो हमारा जो जीवन है वह अस्त हो जाएगा और साथ ही दोस्तों हम एक सब्वे नागरिक होने के नाते हमारा विदायतियों बनता है कि हम सविधान में वर्नित परतेक प्रावदान निती नियम जो भी बनाए गए हैं उन सब का अच्छे से उप्योग करें और उनको हमारे जिवन में लागू करना चाहिए त इसमें विदायका और कारिपालिका और नाइपालिका के मद्दे तो उसका विबाजन काम पर किया गया है साथियों इस पस्ट विबाजन हमारे सविधान में किया गया है अब साथियों उसके बाद में हम यहां पर देख लेते हैं कि सविधान में और क्या-क्या मेहत्पुन दे माना जाता है जिसमें शासन के उन मुल्बूत सिदांटों के बारे में जानकर दी गई होती है कौन से मुल्बूथ सिदांत. जिनके अनुरूप किसी भी देश ? या पर जो राज है ?ंके सासन का संचालन किया जाता है ? यानि साथियों सविधान में जो सिदान्त है उनकी जानकार दी गए कौन से सिदान्त की जिसमें कोई भी देश हो कोई राज्य हो उनके अंदर साथन वे उस्ता कैसी है किस परकार से साथन का संचालन होगा उसके बारे में संपुर्ण जानकारी मिलती है तो वो सविधान में म संकेत मिलता है किसमे सविदान के अंदर यानि कोई भी देश है तो उसके जो मौल-भूत आधर्ष होते हैं उनका उल्ख कहां पर मिलता है आपको वह साथिउमापको एक ही जिगर मिल जाएगा वह सविधान के अंदर उसके बाद सातियों आप यहां पर देखेंगे साथ ही यह भी इसपेश्ट होता है कि सरकार के वीबिन जो अंग होते हैं वो किस परकार से कारिय करेंगे और उनके बीच किस परकार का अंतर सम्मंद होगा और उनकी सक्ति का जो संतुलन है किस परकार से होगा वो भी जानकारी हमें किसके मादें से मिलती है सविधान के मादें से मिलती है अब सातियों इनको अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हो तो बाद में जब हम सरंकला परार करेंगे इंडिन पॉलिटी से समंदित तो उस समय आप अगर आप अभी अच्छे से पढ़ेंगे रिविजन करेंगे तो आपका कोई भी क्यूशन गलत नहीं होगा अब साथियों उसके बाद आप यहां पर देखिए सबसे पहले है कि सविदान सरकार के साथ जनता के जो यादी डांचा भी निर्दारित होता है जिसके अंतरकत जनता सासित होती है यानि जनता पर जो सरकार होती है वो क्या करती है अपना सासन साशित करती है तो उसके लिए उसका वीबरन सरकार को क्या क्या सक्टियां दी गई है यह सारी जानकर आपको सविदान में मिलेगी औ या तो अब उसके बॉलत हो सकता है आप पहली बार सविदान की ये ऍसे पहले हैं उसके बहुत बार और किसी भी एक्जाम के अगर तैरी कर रहे हैं तो आपने सविधान तो जरूर पढ़ा होगा लेकिन साथियों ये सरंकला कंप्लीट होने के बाद में वादे के साथ आपको कहता हूं कि भारतिय सविधान से समदित आपका कोई भी क्यूसन गलत नहीं होगा तो उसके बाद मे साथियों अब हम कुछ और मैत्वण जानकर लेते हैं तो यहाँ पर आए साथियों कि जिसके अंतरगत जनता साशीत होती है कि इसके दुवरा सविधान के दुवरा और किसी भी राष्ट्र के सविधान में निर्मित दर्शन यह निरदारित करता है कि वहां पर किस परकार क सरकार है अब अगर आप किसी भी देश के सविदान के बारे में जानकारी रखते हो या जानकारी लेना चाहते हो जैसे मालो हम इंडिया में रह रहे हैं और हमने अमेरिका के सविदान को अगर एक बार पढ़ लिया तो हमें पता चल जाएगा कि अमेरिका का सविदान किस परकार का है वहां पर सरकार है वो जनता के साथ में किस परकार का वेवार करती है और राष्ट्र पती को क्या सक्तियां दी गई है परदान मंत्री को क्या सक्ति होती है वो पूरी जानकर य सविदान कौन से होता है इन सब के बारे में यह सरंकला कम्प्लीट होने के बाद में आपको पता चल जाएगा अब सातियों सबसे पहले आप यहां पर देखिए कि सविदान समंदित राष्टर के साशन के दर्षन की रूप रेका तैयार करता है अब सातियों सविदान क्या कर प्रत्रे का तयार करता है So verlści हमें पड़ना चाहिए किसी भी एकजाम की तetry कर रहे हो या फ़र नहीं हो है आपको सब्सवाइब के बारे में पता होना चाहिए तो जो जनता के विश्वास वे उनकी आकांक् सांग को परती बिंदित करती है उसके बाद में साथ आप यहां पर देखेंगे सविदान समंदित जो देश होता है उसके जो नागरिक होते हैं उनके लिए कुछ अधिकार सुनिश्चित करता है क्योंकि साथियों अब देखो जैसे मानलो सरकार को अधिकार दे दिया सविदान ने कि आप जनता पर इस परकार से शासन कर सकते हो लेकिन उसमें नागरिकों के क्या अधिकार होंगे वो भी सविदान में दिये गए हैं सरकार अपनी मनमर्जी से कुछ नहीं कर सकती वो भी सविदान का जो दाइरह है उसी के अंदर रह करके उनको क्या करना होगा अपनी सरकार चलानी होगी और अपने देश की जो जनता है या जो नागरिक हैं उनके लिए अलग-अलग जो इसकीम लेकर आती है वो इसी सविदान के अंतरगत ही लेकर आती है उसके बाद साथियों आप यहां पर देखेंगे कि अधिकार सुनीचित करना किसका काम है यह सरकार का काम है और साथ ही उनके कर्तव्यों को भी परिभासित किया गया है अब साथियों सरकार के साथ साथ क्या है सरकार के क्या कर्तव्य हैं और जो नागरिक होते हैं उनके क्या कर्तव्य हैं उन सभी को परिभासित किया गया है किसमें सविदान के अंदर तो यह साथियों सविदान से समन्दित महित्पुन जान कर यह चलते हैं आगे साथियों कुछ और मैतुकुन जान कर लेते हैं जो कि हमारे सविदान से समधित है तो यहां पर साथियों आप देखिए कि किसी भी देश का सविदान एक दिन में नहीं बनाया जा सकता अब साथियों जो सविदान होता है वो बनने में बहुत समय लगता है अब साथियों कॉम पढ़ा है आपने तो आपको इतना पता होगा अगर नहीं है तब भी कोई दिक्कत नहीं है साथियों आपको आने वाले समय में ये सारी जानकारी PDF के रूप में और इस वीडियो सरंखला के रूप में मिल जाएगी तो सबसे पहले साथियों किसी भी देश का सविदान एक दिन में नहीं बनाया जा सकता बलकि ये एक एतियासिक के विकास का परिणाम माना जाता है एतियासिक परक्रिया के संपून ग्यान के आबाव में हम क्या नहीं कर सकते सात्यूं सविदान का भली भांती अदेन नहीं किया जा सकता अगर हमें एतियासिक प्रष्ट भूमी के बारे में पता नहीं है तो हम उस सविदान को जान नहीं सकते या पर उसको भली भांती अदेन अगर करना है तो उसकी प्रश्ठ बुमी के बारे में भी हमें क्या है पता होना चाहिए उसके बाद साथिओं आप यहां पर देखेंगे कि भारत में सविधान प्रंपरा का विकास कब से और कहां से हुआ तो शाथिओं यह हुआ अंग्रेजों के आने के साथ ही भारत में क्या है सविदान की जो परंप्राव बंग गई थी वह वहीं से सुरू हो गई थी क्योंकि अंग्रेजों ने क्या किया था सातियों एक लिखित दस्तावेज के रूप में क्या है इस्ट इंडिया कंपनी को साशित करने के लिए या फिर उसको कांट्रोल करने के लिए या किस परकार से बारत के अंदर अपने कमपनी को चलाना है वो उससे समझित जितने भी प्रावदान थे वह लिखित थे और उसी के या आपको सविदान में मिलेगी पढ़ने के लिए तो इसका मतलब है साते हूं भारत का जो सविदान है इसकी एतियासिक प्रष्ट भूमी अंग्रेजों के आगमन से ही सुरू हो जाती है यानि भारत का जो सविदान है इसकी परंपरा का विकास अंग्रेजों के आगमन से ही ही हो जाती है आध्वनी के राजनितिक सहंस्ताओं का उदबव और विकास भी इसी काल में हुआ था या फिर माना जाता है कि इसी समय से इस जो सहंस्ताइं बनी है राजनितिक सहंस्ताइं उनका विकास हो गया था उसके बाद साथियों आप यहां पर देखिए सबसे पहले कि बारतिय सविदान के एतियासिक विकास का काल 1680 से सुरू होता है जब इस्ट इंडिया कंपनी भारत में आती है उसी समय से भारत में क्या है साथियों इस्ट इंडिया कंपनी के आगमन से ही जो भारतिय सविदान का एतियासिक विकास काल है वहीं से सुरू हुआ मना जाता है तो इसी वरस इस्ट इंडिया कंपनी भारत में आ जाती है साथियों और कंपनी की इस्तापना की जाती है और उसके बाद साथियों आप य गार्य भारत सवतंतर हो जाता उसके बास सव teफ हो रोव जाता है और सवीधान की पूरी पर्कृरिया कंप्रीत होने के बाद जब सव डान हो जाता है तब से क्या है हमारा सवेधान है वो पूरे भारत के सबीज जगरें पर समान रूप से लागू होगा और उससे समंदित साथियों आने वाले समय में आपको मिल जाएगी पूरी जानकरी की सवविदान कब लागू हुआ था और सवविदान लागू होने के बाद अब तक उसमें कौन-कौन से संसोधन किये गए हैं तो यह पूरी विद्वान इस सवविदान को त्यार कर रहे थे उन विद्वानों के बहुत अधिक भूमिका निबाई थी उन विद्वानों ने क्योंकि साथियों उन्होंने सवविदान को त्यार किया है तो उनकी काफी मैत्पुन भूमिका हमारे सवविदान में माने जाती है उसके बा भारत का जो सविदान बनाया गया है उस सविदान को बनाने से पहले जितने भी दुनिया के जो महतुपुन महतुपुन सविदान थे देशों के उन सविदान को हमारे जो सविदान निर्माता थे जो सविदान बनाने वाले थे उन्हों उनके सविदान को पढ़ पढ़ने के बाद हमारी जो सभेता और संस्कृति है हमारा जो भोगोलिक इस्टिती को देखते हुए उन्होंने क्या किया उन सविदान में से कुछ मैतुपन प्रावदान अपने सविदान के लिए अपनी आउसेक्ताव के अनुसार सामिल किया तो लिए साथियों क्या है बहुत सारे देशों का सविदान अब किस किस सविदान से क्या क्या लिया है हमने वह भी जानकरी साथियों आपको आने वाले समय में इसी सरंखला के अंतरगत मिल जाएगी अब साथियों उसके बाद में है कि जो भारत के सामाजिक आर्थिक राजनितिक परीद दर्शियों के अनुकूल थे यानि साथियों जो भारत के आर्थिक और राजनितिक साथ ही दोस्तों सामाजिक की यानि हमारी जो सब्वेतास करती है उसके अनुकूल जो जो मैत्पुन जो उन सविदान में प्रावदान थे उनी को हमारे सविदान में सामिल किया गया था उसके बाद साथियों आप यहां पर देखेंगे सुरू में बिर्टी सासकों दौरा एउं सवतंतर्ता के बाद भा होता सा एक्जामपल जो अपने कोई भी वेखती चाहिए वो किसी एक्जाम की तहरी नहीं कर रहा है उसको भी समझ में आगे आजाए ऐसा मैं बताना चाहता हूं यहां पर चरण बन तरीके का मतलब क्या है यहां पर सविदान बनने का जैसे मान लो कोई भी बच्चा है समय तक वो रिष्टा चलता रहता है और एक दूसरे के मतलब है चारो तरफ से जानकरी लेते हैं कि यह कैसा है यह हमारे लिए आने वाले समय में इस लड़के का आचरण कैसा है या लड़की का आचरण कैसा है पूरी चीजें देखते हैं क्योंकि सात्यों उनके साथ में व सबसे पहले हम अगर ूसरे सब्दों में समझे या प olarak है तो आप आप इहां पर देख सकते हो कि भारतिये सव्विदानी के व्यवस्ता का निर्मान किसी निश्चित समय पर नहीं हुआ यानि जो सवेदान के विवता है इसका निर्मान एक निश्चित समय में नहीं हुआ कि एक दिन में पूरा बना लिया और सब काम ठीक हो गया नहीं जब अंग्रेज आये थे उस समय से लेकर अंग्रेजों के जाने तक उन्हों उन्हें जितने भी कानून बनाए थे जितने भी नियम उनके थे उन सभी नियमों को यहां पर सविदान में किस परकार समिल किया है वो साथियों आपको पूरी जानकारी मिलेगी बलकि यह कर्मिक विकास का प्रियनाम है जो बिर्टिस आसन के दोरान धिमी गति से हुआ अब जो माबाप है उनको तो क्या है उस बच्चे का काफी फिकर रहता है और वो क्या करते हैं उस बच्चे से मतलब किसी भी परकार के कोई समझे होती है तो उसके विकार से समझते है या वजन बढ़ रहा है घट रहा है क्या हो रहा है बच्चा किस तरह से मतलब खेल रहा है प साही तरी नहीं करेंगे एक अनात बापतों किया हुए वह व्यौतिस ने बारत का उस समय और तो परकार से किया हो सब को पता है यह और उन सब करते हैं नह Mitar कि एंचे बायफ को आप यहां पर साहा है कि भारत के सबूएदानिंगे विकास को ना आ मांट सकते हैं अब सविधानी का सथ को हम दो भागों में बांच सकते हैं तो दो भाग कौन-कौन से होंगे वह भी साथ हम मृट हम लेंगे आने वाले वीडियो में लेकिन आशा करता हूं साथ हूं अगर आपने अब तक इस वीडियो को देखा है तो बहुत सारी चीजें आपकी कवर हो गई थी और आने वाले समय में यह जैसे जैसे स्रंखला आगे बढ़ेगी आपके परतेक डाउट इंडियन पॉलिटी से समधित कवर हो जाएंगे आशा करता हूं साथियो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो अगर वीडियो पसंद आया तो साथियों अपने दूसरे बाइबेंड जो किसी भी एक्जाम की तैयरी कर रहे हैं उन तक इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा और आने वाले समय में यह सरंखला कंप्लीट होने के बाद साथियों आप अगर नेक्स्ट किसी भी सब्जेक्ट से समद इसी परकार की सरंखला देखना चाहते हैं या वीडियो तो उसकी लिए आपको क्या करना होगा हमारे इसी वीडियो के कॉमेंट में आपको लिखना होगा कि नेक्स्ट कलास जो है वह हम कौन से सबजेक्ट की त्यार करेंगे क्योंकि पॉलिटी तो जो त्यार हो चुकि है उसका हम वीडियो बनाना प्रारम कर दिये हैं और जो टोपिक आप बताएंगे जो सब्जेक्ट बताएंगे आप उनको हम आने वाले समय में करवाएंगे तो सातियों आशा करता हूं यह जानकरिया आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है सातियों आप अपने विचार अपनी बावनाएं कोमेंट में जरूर लिखेगा मिलते हैं सातियों अगले वीडियो में एक नए उमीद नए जोस के साथ तब तक आप पढ़ते रहिए धन्यवाद जय हिंद वंदे मात्रम